नमस्कार दोस्तों, IndianMoney.com Hindi पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है Fayaz. Business हर इंसान एक ना एक बार शुरू करने के बारे में जरूर सोचता है, चाहे आप अपने जॉब से तंग आ चुके हो, चाहे आप अपने हाउस वाइफ के रोल से तंग आ चुके हो, चाहे आप अपने रिस्पेक्टिव करियर में लग रहा है आपको कि यार मैं बहुत स्टक हो गया हूं, मैं ज्यादा पैसे नहीं कमा रहा हूं, मेरे आसपास के लोग कितने ज्यादा पैसे कमा रहे हैं, कितनी अय्याशी की लाइफस्टाइल जी रहे हैं, अगर मैं भी बिजनेस करूंगा तो मैं भी बहुत ज्यादा अमीर बन जाऊंगा। लेकिन बिजनेस करने के लिए मोटिवेशन ये नहीं होना चाहिए कि हाँ बिजनेस से पैसे बनते हैं। बिजनेस करने के लिए कुछ और कमाल के Golden रूल्स होते हैं जो कि आपको डेफिनेटली दिमाग में रखना चाहिए अगर आप कल के दिन अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो। आज के वीडियो में हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से ऐसे Golden रूल्स हैं एक सफल बिजनेस बनाने के लिए जो कि आपको यकीनन ध्यान में रखना चाहिए। आज का वीडियो इसके बारे में है, तो चलिए बिना किसी देरी के सीधा पॉइंट पर आते हैं। सबसे पहला फैक्टर तो यह है कि आपको अपने बिजनेस का जो प्रोडक्ट या सर्विस आप देना चाहते हैं वो काफी ध्यान से, काफी केयरफुली आपको चुनना चाहिए, क्योंकि आपको बेसिकली उसी की बुनियाद पर आप अपना पूरा का पूरा बिजनेस खड़े कर रहे हैं। आपका सर्विस चाहे जितना कमाल का क्यों ना हो, आपका कस्टमर सर्विस कैसा है, आपका डिलीवरी कैसा है, ये सारी बातें, ये सारी चीजें फैक्टर नहीं करती हैं। फैक्टर ये करता है कि आपका प्रोडक्ट क्या है, अल्टीमेटली आप बेच क्या रहे हैं। मार्केटिंग आप उसकी चाहे जितनी मर्जी कमाल की कर लें, आपकी टेक्नोलॉजी चाहे कितनी मर्जी फैबुलस क्यों ना हो, लेकिन अगर आपका प्रोडक्ट जबरदस्त नहीं है तो डेफिनेटली आप लॉन्ग रन में सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। हमेशा ऐसा प्रोडक्ट आपको नहीं देना चाहिए जो कि अच्छा है, बल्कि ऐसा प्रोडक्ट आपको बनाना चाहिए जो कि जरूरी है, जो कि मस्ट है। फॉर एग्जाम्पल, विटामिन्स खाना चाहिए, प्रोटीन खाना चाहिए तो सबको पता है, लेकिन एस्पिरिन या फिर एक गोली जो कि आपके सरदर्द को ठीक कर सके, ये नेसेसरी है, ये मस्ट है। तो डेफिनेटली इस तरह से आपको चुनना चाहिए अपने बिजनेस का पहला प्रोडक्ट बनाने से पहले। अगली जो चीज आपको बहुत ध्यान में रखनी चाहिए वो ये है कि आपका कमिटमेंट अपने बिजनेस के तरफ बहुत ज्यादा होना चाहिए। आपको यहां पर कोई बॉस आपको आके नहीं बताएगा कि हाँ Fayaz इस पर्टिकुलर काम को कंप्लीट करो, ये पर्टिकुलर फाइल अभी जल्दी से मुझे आधे घंटे के अंदर चाहिए, या ये पर्टिकुलर बंदे से ये पर्टिकुलर मीटिंग इस पर्टिकुलर जगह पर जाकर आपको करना है। आपको कोई बताने नहीं आएगा शुरुआत में, क्योंकि ये आपका बिजनेस है, आप इसे रन कर रहे हैं, आप इसे डील कर रहे हैं। तो आपको हर दिन सुबह उठना पड़ेगा जल्दी। अगर आप दुकान भी चला रहे हैं तो आपको हर दिन सुबह पांच बजे उठना पड़ेगा या छह बजे, जितने भी बजे आप उठते हैं, उठकर आपको नहा धोकर अपनी दुकान पर जाकर शटर खोलकर पूजा कर कर बैठना पड़ेगा, तब जाके आपके पास ग्राहक आएंगे। कोई आपके पास आके आपको झिझोड़ के नहीं पूछेगा कि हाँ भैया मुझे ये प्रोडक्ट चाहिए। अगर आप उसे बेचने के लिए तैयार रहेंगे तब जाके कस्टमर्स आपके पास आएंगे और आपका प्रोडक्ट काफी अच्छा बिकेगा। अगला जो फैक्टर आपको ध्यान में रखना है वो ये है कि आपका प्रॉफिट का एक हिस्सा आपको अपने पार्टनर्स के साथ, अपने एम्प्लॉयज के साथ बांटना चाहिए, तब जाके आप एक लॉन्ग लास्टिंग रिलेशनशिप बिल्ड कर पाएंगे। डेफिनेटली अगर आप एक दुकान भी चला रहे हैं, अगर आपको पता है कि हाँ मेरे दुकान में एक पर्टिकुलर मेरा हेल्पर है, तो आपका हेल्पर डेफिनेटली इस बात को ध्यान में रखता होगा कि हाँ कि दिन भर में कितना ट्रांजैक्शन हो रहा है। तो अगर आप उसमें से एक हिस्सा उसको दे देंगे उसके खर्चे के लिए या फिर उसकी सैलरी की तरह, या फिर मे बी उसको एक कमीशन बेसिस पर अगर आप एक बिजनेस मॉडल आप अपना बनाते हैं, तो ये सारा फैक्टर काफी ज्यादा अहम हो जाता है, क्योंकि डेफिनेटली थोड़े से ज्यादा पैसे हर एक इंसान को अच्छे लगते हैं और पैसा सबसे बड़ा मोटिवेटर होता है, क्योंकि आपने खुद इस बिजनेस को शुरू किया है पैसों के लिए, तो डेफिनेटली सामने वाले बंदे के लिए भी पैसे जरूरी होंगे। तो आपको उस फैक्टर को समझते हुए, उस बात को रेस्पेक्ट करते हुए, उस चीज को अप्रिशिएट करना चाहिए अपने एम्प्लॉयज में भी, ताकि वो भी ज्यादा मोटिवेट होकर आपके बिजनेस में आपको अपना 100% कंट्रीब्यूशन दे। अगला जो फैक्टर काफी ज्यादा जरूरी है वो ये है कि आपको अपनी टीम बहुत केयरफुली चुननी है। ये टीम आपकी लॉन्ग टर्म टीम होने वाली है। इनिशियल जो कोर मेंबर्स होते हैं, जो को फाउंडर्स होते हैं किसी भी बिजनेस के, वो काफी जरूरी इंसान होते हैं, वो काफी जरूरी व्यक्ति होते हैं जो कि आने वाले आपके बिजनेस के मॉडल को खड़ा करने के लिए आपके साथ खड़े रहते हैं। तो अगर आप जस्ट बिकॉज आप जल्दबाजी में बिजनेस शुरू करना चाहते हो तो आप किसी भी ऐसे इंसान को लेकर अपनी टीम नहीं बना सकते। आपको dedicated, hard working, honest, integrity वाले लोग की जरूरत है यहां पर, जो कि शिद्दत से, ईमानदारी से और पूरी मेहनत लगन के साथ आपके साथ काम करें, तब जाके आप एक सस्टेनेबल बिजनेस खड़ा कर पाएंगे। अदरवाइज आपका बिजनेस हफ्ते दस दिन में बंद हो जाएगा, क्योंकि आपके पास एक अच्छे एम्प्लॉयज नहीं है, आपकी अच्छी मजबूत टीम नहीं है। तो इसलिए अच्छी टीम का चुनाव करना सबसे ज्यादा जरूरी फैक्टर होता है अगर आप एक सक्सेसफुल बिजनेस बनाना चाहते हैं तो। अगला जो फैक्टर आपको ध्यान में रखना है वो ये है कि आपको लगातार अपने टीम मेंबर्स को मोटिवेट करना पड़ेगा, उनको एनकरेज करना पड़ेगा। अब आप चाहे जिस तरीके से करें, लेकिन आपको ये करना पड़ेगा। एक बहुत पॉपुलर मैनेजमेंट की किताबों में एक टेक्निक होती है जिसको कहते हैं कैरेट एंड स्टिक मेथड, यानी कि गाजर और छड़ी का मेथड। अब इससे विजुअलाइज करिए, अगर आप एक गधे पर बैठे हैं तो गधा दो तरीके से आगे बढ़ सकता है। या तो आप उसको उस गधे के ऊपर आपको लगातार छड़ी मारनी पड़ेगी, उसको बोलना पड़ेगा हाँ आगे बढ़ आगे बढ़, या फिर आपको उस गधे के आगे गाजर फेंकने पड़ेंगे और गाजर को खाने के लालच में वो गधा थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ेगा। उसी तरह से इसी एग्जाम्पल के जरिए मैं बताना चाह रहा हूं आपको ये कि अगर आप भी एक बिजनेस चला रहे हैं कल के दिन, तो आपको अपने एम्प्लॉयज को भी उसी तरह से मोटिवेट करना पड़ेगा। जब वो अच्छा करते हैं तो आपको उनको तारीफ करनी पड़ेगी, उनको गाजर देना पड़ेगा। अगर वो गलती करते हैं तो शायद आपको उनको छड़ी भी दिखानी पड़े ताकि वो संभल जाए और सुधर जाए। तो इसी तरह से आपको एक अच्छे टेक्निक का इस्तेमाल करते हुए, जो भी आपके लिए स्पेसिफिक हो, जो भी आपके लिए प्रभावशाली हो या फिर प्रबल हो, उस टेक्निक का फायदा उठाते हुए आपको अपनी टीम को लगातार हर दिन मोटिवेट करना पड़ेगा और अपनी टीम को ही नहीं अपने आप को भी मोटिवेट करना पड़ेगा। अगला जो फैक्टर होता है वो ये है कि आपको अपने कस्टमर्स कैसे हैं इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि मेरे एंड, एंड कस्टमर्स कौन है, मैं किसके लिए अल्टीमेटली प्रोडक्ट बना रहा हूं, और उसको बहुत नैरो डाउन करके आपको उसी तरह से अपने ओवरऑल बिजनेस को मेंटेन करना चाहिए, सर्विस रखना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक कॉलेज के पास एक कैफे खोलना चाहते हैं, अगर आप एक कॉलेज के पास एक बेकरी खोलना चाहते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि हाँ, कॉलेज स्टूडेंट्स के पास ज्यादा खर्चने की क्षमता नहीं होती है। तो अगर मैं यहाँ पर ढाई सौ रुपए का, तीन सौ रुपए का कॉफी रखूंगा तो डेफिनेटली ज्यादा लोग आके नहीं खरीदेंगे। लेकिन अगर मैं यहाँ पर दस बीस रुपए की कॉफी रखूंगा और थोड़ा सस्ता सा खाने पीने का सामान रखूंगा, जैसे कि, अ, समोसे हो गए, कचौरियां हो गई, एग पफ्स हो गए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, तो आपका ज्यादा सेल्स होगा, क्योंकि यहाँ पर कस-, जो कस्टमर है आपका वो है कॉलेज स्टूडेंट। उनके पास यहाँ पर दिन के सौ रुपए शायद उनके पास खर्च के लिए आते होंगे, तो यहाँ पर ये अमाउंट के साथ वो खर्च कर पाएंगे, उनके पास परचेजिंग पावर होगी। लेकिन अगर आपका प्रोडक्ट ही यहाँ पर पांच सौ रुपए से शुरू होगा, हजार रुपए से शुरू होगा, प्रीमियम कैटेगरी के प्रोडक्ट्स यहाँ पर नहीं बिकेंगे बेसिकली। तो उस हिसाब से आपको कस्टमर को समझते हुए अपना प्रोडक्ट्स को डिजाइन करना चाहिए और अपने बिजनेस को बेहतरीन बनाना चाहिए। सेकेंड लास्ट जो पॉइंट है यहाँ पर काफी ज्यादा जरूरी है वो ये है कि आपको अपने कॉस्ट को कंट्रोल करना चाहिए। कई बार हम लोग बिजनेस जब शुरुआत में हम लोग को कोई गाइड करने वाला नहीं होता है तो हम लोग बौखलाहट में आके जो भी सामने वाले हमको इनपुट्स दे रहे हैं, आइडियाज दे रहे थे, हम लोग हर एक इनपुट को मतलब इंप्लीमेंट करते हैं, हर एक आइडिया को हम लोग करते हैं कि हाँ चलो ठीक है ये भी करते हैं, ये भी करते हैं, ये भी करते हैं, ये भी करते हैं। इस चक्कर में क्या होता है कि बहुत सारे पैसे खर्च हो जाते हैं और जब पैसे आपके जेब से खर्च होने लगते हैं तो डेफिनेटली ये इफेक्ट करता है, ये इंपैक्ट करता है आपके ओवरऑल रेवेन्यू मॉडल को। अगर आप मान लीजिए कि अपने बिजनेस में हर महीने दस हजार रुपए आपका बेसिक खर्च अगर मान लीजिए आता है, आपका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आता है, लेकिन आपको रेवेन्यू आता है मान के चलिए तीस हजार रुपए के आसपास। अब अचानक से आपको किसी ने बोल दिया कि नहीं यार मैं थोड़ा सा प्रोडक्ट का क्वालिटी इंप्रूव कर दे भाई, तो थोड़ा सा तेरा सेल्स बढ़ जाएगा। तो आप अगर दस हजार की जगह अगर आप मान लीजिए कि बीस हजार रुपए खर्च करने लगे अपने कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पर, लेकिन आपका रेवेन्यू उतना का उतना ही तीस हजार रुपए ही आ रहा है, तो यहां पर आपका रेवेन्यू ड्रॉप हो गया। पहले जहां आपको पिछले महीने बीस हजार रुपए की कमाई हुई थी, प्रॉफिट हुआ था, इस महीने आपको सिर्फ दस हजार रुपए का प्रॉफिट होगा। तो इसीलिए कोशिश करना चाहिए कि कम से कम खर्च में बेहतरीन प्रोडक्ट आप डिलीवर करें ताकि आप अपने कॉस्ट को कम करते हुए अपने प्रॉफिट्स को काफी हद तक बढ़ा पाएं। और आखिरी और सबसे जरूरी चीज जो कि आपको ध्यान में रखनी है वो ये है कि आपको एक ऐसा बिजनेस बिल्ड करना है ऐसी मानसिकता के साथ जो कि आपको आपके बाद भी रहे। बेसिकली कंपनी एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, कंपनी का कंपनी के ओनर से कोई लेना देना नहीं होता है। कंपनी का ओनर चाहे कंपनी के इक्विटी स्टेक में उसका काफी सारा हिस्सा हो, लेकिन अगर वो चाहता है कि उसका बिजनेस लॉन्ग लास्टिंग हो तो डेफिनेटली वो और कंपनी दो सेपरेट चीजें हैं। फॉर एग्जाम्पल रतन टाटा आज टाटा ग्रुप के चेयरमैन या फिर एक तरह से मतलब उस चीज को लीड कर रहे हैं, लेकिन हालांकि वो एक्टिवली इन्वॉल्व नहीं है। टाटा ग्रुप का अपना अस्तित्व है, रतन टाटा का अपना अस्तित्व है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि टाटा ग्रुप रतन टाटा के ऊपर कंप्लीटली डिपेंडेंट है। उसके अपने एम्प्लॉयज है, अपनी मैनेजमेंट है, अपने शेयर होल्डर्स है जो कि कंपनी के मतलब ग्रोथ को आगे बढ़ा रहे हैं। तो कल के दिन अगर आप अपनी बिजनेस को सेटअप करके बेचना भी चाहें तो आप एक अच्छा बेहतरीन ब्रांड बिल्ड करिए। उस ब्रांड को बिल्ड करने के लिए आपको अप-, अपने ब्रांड में क्वालिटी देनी पड़ेगी, अच्छे प्राइस देने पड़ेगी, अच्छी कस्टमर सर्विस देनी पड़ेगी, और सबसे जरूरी चीज जो कि आपको डिलीवर करना पड़ेगा वो है ट्रस्ट, यानी कि विश्वास। अगर आपका विश्वास आपने मजबूत जनरेट कर दिया अपने कस्टमर्स के साथ तो डेफिनेटली अगर आपके कल के दिन प्रोडक्ट्स के दाम बढ़ भी गए तो भी कस्टमर्स आपके पास से आके प्रोडक्ट्स खरीदेंगे। इसका सबसे सस्ता एग्जांपल है कि मैगी नूडल्स। मैगी नूडल्स पहले पांच रुपए का पैकेट आता था, फिर बढ़कर दस रुपए का हुआ, दस से बारह रुपए का हुआ। इस बीच में बहुत सारी कंट्रोवर्सीज भी हुई जिस वजह से मैगी को बैन कर दिया गया, लेकिन उसके बाद भी आज मैगी नूडल्स एक काफी सक्सेसफुल नूडल्स हैं जो कि हर इंसान खाता है, इररिस्पेक्टिव ऑफ उसके प्राइसेस थोड़े से बढ़ भी गए हो तो। तो डेफिनेटली अगर आपने अपने प्रोडक्ट्स का, अपने कस्टमर्स का विश्वास जीत लिया है तो फिर आप अपने कल के दिन प्रोडक्ट्स को थोड़ा बहुत महंगा भी करके बेचेंगे तो आपको लगातार अच्छा रेवेन्यू बनाने में भी काफी हद तक इससे कोई परेशानी नहीं होगी। तो इसी तरह से अगर आप बिजनेस के बारे में, Personal Finance के बारे में, करियर बिल्डिंग और फार्मिंग के बारे में सीखना चाहते हैं तो आप डाउनलोड कर सकते हैं financial freedom app. वहां पर हमने पचपन से भी ज्यादा courses बनाए हुए हैं।
छह अलग अलग भाषाओं में, जो कि आपको इन सभी एस्पेक्ट्स के बारे में काफी डिटेल में बताएंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आप हमारे आने वाले किसी भी अपडेट को मिस ना करें। मेरा नाम है Fayaz और आप देख रहे हैं इंडियन मनी डॉट कॉम।